आजे उन्सी नमबर पैशक सर्पाफिक लगड़ अभी कार्ट चला है तुन्हें पाके हमने जहां पा लिया जमी को जमी आत्मा पा लिया किसी पाकी पा लिया है और क्या पा लिया है तुम्हें माने किसे जिंदू को जो जिंदू सुप्रिम सोर है वो तो सदा का लहाई है जैके हमारी आत्मा सदा का लहाई है पाने और ना पाने की बात ही नहीं लेकिन वो सुप्रीम सोल जब इस सदी पर प्रशक्ष होता है और ये बात हम समझ लेते हैं बुद्धी से ये वो निरातार दुप्रीम सोल जब कोई साकार मुकर्ण जब ये बुद्धी में बैठ जाता है कि सारी मनुक्य सदी का बीज पिता परमातमत हमको प्राक्ष बुचुक है जिसके लिए हम स्रेशा के जनम से भचकते आए इसों में टितानों में माथा तेखते आए और कहीं भी मिलाने वो हमें प्राक्ष बुचुक है जिस बीज के पाने से सारा मनुसे तक से रूपी धार है जैसे हमारी बुद्ध रूपी भुच्टी में आजाद है बीज को पाने है तो बीज में सारा धार को समाया ही हुआ है तो मिशे बिशे बच्चे जानते है कि अधी ऐसे बेहद के बाक से हमको वर्षा मिल रहे है बेहद का बाक का वर्षा भी बेहद का होता है हर्ष के बाक से हर्ष क्या अंको ताल का वर्षा मिल रहे है लाख, सरोण, अरब, 10 अरब का वर्षा मिल रहेगा जाद से जाद से और बाप हेल्दी होगा तो बच्चा भी हेल्दी बन जाएगा लेकिन वो हैल्थ और वैल्थ है सदाकार की नहीं हो सकती एक जन्व के लिए भी पूरी पड़े या न पड़े लेकिन जो बेहद का मनुषे सश्थी का बाक है उसके द्वारा सुप्रीम सोल्सिम आकरके जो हमको सुकसांती का अखर्द वर्षा देता है वो वर्षा आविनाजी है एक जन्व के नहीं है हम चाहे तो उसकी स्रीमत पर जल करके पूरा पुर्षाट करके अनेज जन्व कासों के शांती का वर्षा ले करते हैं उससे जो सुक का वर्षा मिलता है उसके साक्रों में जीवन मुट्ती गई ली और जो सांती का वर्षा मिलता है उसके मुक्ती कहते तो वो आकर के हमको ये मुक्ती और जीवन मुक्ती का बेहर का वर्षा देता है ये बहुत समझने की बाते हैं कहावत है परमपिता परमात्मा द्हर्म इस्ठापको पर्षा देते अपना अपना धर्म स्थापन करने देते तो वो धर्म के तायाकर अपना दर्म इस्थापन करते हैं। पर अब तो ऐसे नहीं, तो वो इप्रहेम बुज़क्रायक के गुरु नान काजे आकर के कोई हमको बेददा वर्षा दे देते हैं। नहीं। उनसे बेददा के वर्षे की बात ही नहीं निकलती है। वाक्तम में इस्थी को सुखसांती का बशा देने वाला एक ही बात है। क्राइस की आतमा सधी का बात थोड़े ही है। जो साई वर्षे को बशा देगी। सिर्फ किस्यांच लोग उनको अपना बात मांग दे। तो बेददा बात तो नहीं हुआ। बले आज इसमन इस्थी में सौ करोड थे जी उपर किस्यांच लेकिन दुनिया की आवादी तो पांसो साफो करोड है। तो सारी दुनिया तो उनको अपना बात नहीं मांती। वो बेहद का बात है। जिसको क्राइट्स भी गॉड़ फादर के नाम से जानता था। जो भी धर्ण पितारे हैं। वो सारी उसे मांते हैं। तो प्राइट्स भी किस्यंच का बात है। तो बड़ा वो किस्यंच का कौण। किस्यंच को कौण का बता देते हैं। अक्सम तो उटता है ना। और वो बर्षा किसको देंगे। वो तो सिर्फ आपना धर्म शापन करने की लिए आते हैं। धर्म की धर्मा शापन करते हैं। और चले जाते हैं। उनके पीच्छे दूसरे दूसरे किच्चन का आते रहते हैं। दूसरे धर्म की आत्मा भी आते रहते हैं। शुख शांती का वर्षा को कोई नहीं देती, दुनिया तो नीचे गिती चली जाती है, दुनिया में दुख और शांती बरती चली जाती है, तो शुख शांती के वर्षे की बाप ही नहीं, बाप से वर्षा लेना होता है, समझो इब्राहिम बुद्ध क्राइस आए, उन्होंने क्या दिया, किसी को वर्षा दिया, नहीं, ये वर्षा देना बाप का काम है, तो तो कुछ आती है, आती है, जाती है, इसे चली जाती है, पता नहीं कहसा कहा चलीगे, सकती व्रद्धी को पाती रहती है, इसे साधित होता है, कि वो आत्में कहनी बाकत नहीं चली जाती है, तो दुनिया में ज़मनेती रहती है, और नीचे किती रहती, तो गर्षा हमेशा Creator से जिलता है Creator कहा जाता है बाप को और creation रचना कहा जाता है बच्चों को Creator एक है लौकी को बाप और दूसरा है पारलोप को बाप लौकी तो पाप से एक जन्मों का अलपताल का बर्चा मिलता है पारलोप की तो पाप से अलेक जन्मों का अभी जाती बर्चा मिलता है ये बड़ी समझेने दान करने की बाते है दाना भी उनको होगी जो औरों को दान करते रहेंगे ज्यान रतनों का दान गुण रतनों का दान जो दूसरों को करते रहेंगे तो उनका अपना ज्यान अपने गुण स्वत्य ही बरते रहेंगे जो ईश्वर का ज्यान लेकर दूसरों को नहीं देता उसका अपना ज्यान भी नहीं बरते रहेंगे कहते विए भज़ दिये धन ना खूटे वो इस तूल धन को लोटा दो तो लूट जाता है ख़त तो हो जाता है और ये ज्ञान धन जो इच्वर से मिछता है वो कभी जैने से कूटता नहीं है अज बेहत का बाप सभी बच्चों को वच्चा देने आया है बेहत का बापी बच्चों को बेहत का वच्चा देते है किच्चन सिस्लामी बहुती आज सभी का बापी के और सभी कहते है गार फादर पैस्ट ने भी कहा है गार फादर फादर को कोई सब भूलते नहीं है और गार फादर एक ही निरागार को कहा जाता है एक ही का क्या मतलब और निराकार का क्या मतलब निराकार समझते हैं जो इन आखों से देखने में नहीं आथा तो हमारी आत्मा की तो निराकार है हमारी जोती विलू आत्मा जिसकी रोजनी इन आखों से निकलती है वो इन आपों से देखने में तो नहीं आती वो भी तो निराकार है जिसकी आदगार में ब्रपुटी के मद्ध में विंदी लगाते है पुरुशुमो व़ तीका लगाते है इसका मतलब कि वो जोसि बिंदू जमक्ती हुई आत्मा के तारा ब्रपुर्टी के मद्ध में एका हुआ है जिसकी आदमें की का लगाते सभी दिराकार आतमों का बाप एक ही बिंदू बिंदू आतमा है उनका बाप भी बिंदू सांप लंबा होगा तो सांप का बाप भी लंबा होगा कीटाउं छोटा होगा, तो कीटाउंसा बाप भी छोटा होगा। हाथ ही मोटा ताड़ा होगा, तो इसका बाप भी मोटा ताड़ा हो। तो बिंदू-बिंदू आतमाउं का आप जोची बिंदू शेवर, वो भी जोची बिंदू है। लेकिन वो जोटी बिंदू का आज फादर एक ही है और निराकार है, उसको यांजर नहीं, तो ये पैकिलर्टी का पता कहते चले, कि वो एक ही कॉल है, कि तो आजम है, तो सभी जोटी बिंदू है, तो कोंचे जोटी बिंदू को याद करें, कोंचे निराकार को याद करें, तो निराकार जोटी बिंदू, जरूर इसकी पर कोई में प्रवेश होता है, और एक में ही प्रवेश होकर सारी सर्षी पर प्रवेश होता है, ये एक मुकर्ण रख में आता है, वो सरव्यापी रोकर के नहीं आता है, अगर वो सराव्याती रों करके आये हर आतमा में वो परमात्मा पर तक्षोने लगे तो उसको कोई भी नहीं पहचान पाएगा तो सभी निराकार आतमां का बाप एक लिग और खादर है धर्म स्थापकों का भी वो निराकार एक बाप है और उनसे ही वर्षा देंता है सभी गार्ठादर कहके कुपाते है एक भारती इसर ऐसा कमभक्त है जो कहते हैं इसर सरव्यादी इसर को कांकड में अच्छमत में जैंसे जानवरों में ब्यापक समझे लेश? अब ऐसा कमभक्त इसर ने बनाया? जूनो ने ये बताया है जीन्सवर सरव्यादी? घुज ही कमभक्त बने सभी इसर सरव्यादी है आइसर को याद करते है सबमें ब्यापक है तो फ़र सबको याद कर इस्वरे के इस्पेशन प्रतिमा बनागर की चोड़ते हैं साधु लोग साधना किसकी कते हैं और प्राथने कते हैं बात आएगे हैं तो ये बात पूछे हैं ना क्रियेटर सब्का एक हैं देवताओं कावी क्रियेटर रेके हैं मनश्यों कावी क्रियेटर रेके हैं बोली पत्यत पावन क्रियेटर आमिनासी को नहीं कहा लाता आतमा आमिनासी आत्मा को बात जोसी बिन्दु परमात्मा आमिनाथी उसे क्रियेट करने की बात नहीं क्योंकि आत्मा क्रियेट नहीं होती आत्मा बनाई नहीं जाती आत्मा तो अलारामारा आमिनाथी है लेकिन आत्मा जब शरीर में प्रमेश करे तो क्रिएर कही दा सकती है अब देवताव तु क्रिएर किसने का किया तर्यू केलते में तो तारी मनुशे सकती होती तर भूल करने लाए मनुशे ने बिद्राय मनुशे बनता है तो राष्र कहा जाता है और मनेश्यों को राखर से देवता बनाने वाला परम्तिता परमात्मन। यह किसी की बुद्धी में नहीं आता ची पते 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 तुम बच्छों की बुद्धी में हैं। कि रावारुपी दुश्मन हम को पते बनाते हैं। लिखा हुआ हैं। देवताय बाम मारग में गएं। बाया हाथ और यह दाया हाथ शुरू को पते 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 हैं। दाया हाथ शुरू माना जाता हैं। और बाया हाथ शुरू माना जाता हैं। दान धर्म कोंते हाथ से कते हैं। दाया हाथ से दान धर्म किया जाता है। अच्छी कर्म किया जाता है। बाया हाथ से पतान साथ किया जाता है। तो बाया आशुब है और दाया हाथ आशुब है मान देवताएं बाम मार्ग में गए हैं माने पुरिते मार्ग में चले जिस मार्ग में नहीं जाना चाहिए जो मार्ग है त्रीमत भगवत गीता के वर किलावत है तोस मार्ग में चलेगे गीता में तुम दिखा हुआ है ए अर्जुन ये काम महासक्त्र है तू इसको त्यार दे लेकिन जब बाम मारूए गए तो कुछ तक जिरुती जो धरी रहे जाती कोई विकाम मेकार को त्यार लेका को साथ पूरा नहीं कर पाता क्योंकि किसी को पाता ही नहीं है कि वो देरे विकारी देवता है विकारी कैसी बन ज़े है बाम मारूए गए जाना अर्माना पतित बन ज़े देवता है पतित नहीं बोचित है नीचे नहीं गरते थे, ना तन की सक्ती से नीचे गरते थे, तन की सक्ती विक्षण नहीं होती थे, मन की सक्ती विक्षण नहीं होती थे, तो जो तर्दर और मन से कभी पतित नहीं बने वो देवताइं आज पूजे जाते मंदिरों रोगे के हम पूजा करते हैं कौन पूजा करते हैं जो पतित बनते हैं, बाम मार्ग में जाते हैं, उल्टा रास्था पकरते हैं बोब मंदर बनाता जो पुजा करते हैं अब बाप आ रहे हैं कैसे हैं बच्चे तुम्ही देवता थे मैंने आकर जो तुमको नर्थे नार बदाया था गीसा जान देकर जैसे गीसा में लिखा हुआ है कि यह आजम तुम वहां दर्मतर जो मैं बताता हूं मैं कर्म अकर्म विकर्म की गति बताता हूं ये कर्म विकर्म की गति कोई नहीं बता सकता है अगर बताया होता तो दुमिया ने कर्मों का सुधार हुआ होता दुमिया भीजे नहीं गति मैं आतर के कर्म की बुहिय गत्ती बताता हूँ तो जो कर्म की बुहिय गत्ती समझते हैं इज्वरिय ग्यान को दहन करते हैं वो मुर्शी से देवता दमती है तो अभी ये पावन दुनिया बन रही है सारी दुनिया एक साथ पावन भी बन सकती ऐसी कि नहीं कि इस दुनिया में जोगी 500-500 क्रोण मनुष्य है वो परमात्मा के आने मात्र से ही एक दम पारण देवताई बन जा रहे है दुनिया का कोई भी धर्म इस्थापन होता है तो उसमें चाइम लगता है कोई भी धर्म पिताई आए सो पारासमा का चाइम लगता सब धर्म की इस्थापन होती यहां को परमात्मा बापातर किस्थ धर्म की इस्थापन ही नहीं करते आजि सनात्म देवताई धर्म की राजाई भी इस्थापन करके जाते राजाई भी इस्थापन करके जाते और इतना ही नहीं जो पुराने दुष्ट धर्म कर नहीं है धर्म के नाम पर आधंबर हो चुके है उन सब का विनाथ कर रहे जिते धर्म कर ठापना का विनाथ आए के दुष्ट कर दम सर्धर्म की ठापना करता हूं और दुष्ट धर्मों का विनाथ कर देचा दुष्ट धर्मों को मानने वाले कोई भी इंस्थी पर नहीं गही धर्म कर आधंबर के पति दुझनिया शुरू होती है पति गोट्रेटा जो रामपिस्ट की भूनी है बात में ये भूनी थी वहां साथ कुर्णिया शुरू है शास्त्रों ने तो मनुसी ने मनुसी गुर्मों ने अगरम बगरम कर दिये एक तरफ कहते हैं सक्षिकु में सोला तरा सम्पूर देवता है शुरू नार्यरता राजी था अब दूसरी तरफ में जी दिये हैं अब अधर्णा कर राजी था अरे जोनों बाते कैसे सिद्धी होंगी एक तरफ कहते हैं राम राजी में सब प्रकार का सुक्त था कोई प्रकार का दुप नहीं था दूसरी तरफ कहते हैं राम की सीता चुराईगी तो जो राम राजा उसकी सीता चुरा ली जाएगी तो दूसरों का चा चिकाना रहेगे इसका बानरगल बाते हो जाती है बास्तम में सत्यूगतेता वो भूनी है भास्त की जहां कोई भिपकदार का किसी का, किसी को दुख नहीं होता सुख सांथी से संपन्न दो यूग है और उन्हीं यूगों की सापना, कोई यूगों में धर्मता संचार, परमास्मा बाप आता की करते है जब दो यूगों पूरे आउटे है तब तीसरा यूगा आता है ज्वापव यूग उसका नामी है ज्वापुर, दो पुर दो दो राजी हो जाते है दो दो धर्म हो जाते है दो दो मते हो जाती है दो में से चार, चार में से आत दुनिया में ध़गरे पैदा होते रहते अनेक भापा हो जाती है अल्यूगान तमें आते-आते कले, प्लेश, चर्मसीना को पहुर जाता है सारे धर्म पिताय आतर की अपना पैस्मा दिखा के चले जाती इस सची पर को बें सुक्सान की आपनी कर पाता सुक्ति दुनिया नहीं बना पाता सब हाथ उठाए देते हैं गांधी जी ने भारत में कितना प्रयास किया राम राजी लाएंगे शरीर छोड़के चले गए पर रिजल्ट क्या हुआ राम राजी हुआ है और गी राम राजी हो गया और यह राम राजी हो गया अभी बाप कहसे रहे कि मैं आया हुआ हुआ यह राम राजी शापन करना नेरा कार और साथा राम का ही काम है यह कोई मनुष्य का काम नहीं है अगर मनुष्यों का काम होता तो हिस्ट्री में धैल जार बसका खाता हमारी पाद्रेट मनुष्य जर्ती उपर उठी होती इतने है कान भूती चेहन पीलता मनुष्य में बढ़ी होती लेकिन ये दिव्य पूर गटे गए या बढ़ते गए ये तो और ही गटे गए तो ये तारी जुमिया का पतन होता है द्वापन के जब दूसरे दूसरे धर्म के काय आते हैं और दूसरे दूसरे धर्म इस्थापन करते हैं इस्वरि है राजि और आपुणी राजि कहां तो जाता है का क्ष़की को तेसा है इस्वर का स्थापन किया हुआ राजिया और ज़ासरटळुग ain अपनो के जोicarा राजिया, हनासकी ही बात है रावनों को भारत में नहीं जलाते हैं दूसरे डेशों में रावनों को नहीं जलाते क्यों? क्या भारत में रावन विदेश्टे आता है क्या? यह रावन söब कराथी है कैसे राम आयोध्या कराथी है आमने नहीं योध्या मने युध्य जहां नहीं होता तो सख्य बतेटने को हीुध्य नहीं होता काराथा जब जौपर चुनू होता है, दुख चुनू होता है तो भी रावर को नहीं जलाते क्योंकि जौपर में फिर भी आख कलाई रहती लेकिन सल्यों कर सल्या ही हो जाता है कोई गुण मनुश्य में नहीं रहते सब आप बुणी हो जाते हैं तब폰 रावर को जलाना सुरू करते दुणी में भी देखा जाता है बड़े बड़े नेटाओं के पुतले जलाते हैं कब जलाते हैं? जब कोई ज्याजए दुखी करते हैं बहुत दुखी हो जाते हैं तो उसका पुतला बनायकर जलाते हैं तो बाद मेरा आवन का पुतना ज़ाते चले आते हैं तलिव दूझे बाबा ने समझाया है और धर्मिस्थापत इसको भी बश्चा नहीं कहते हैं वो तेसा धर्मिस्थापत करते हैं इसनी उनको यान करते हैं बादी क्रैस को ब्रह्मा विष्णु संकर को बैट प्रातना करने से वो कुछ भी नहीं चाहिए क्रैस की पुपातना करो ब्रह्मा की पूजा करो विष्णु की पूजा करो संकर की पूजा करो उनसे कुछ मिलने वादा देए और वो तो धाई-जार बस से करते ही चलिया है विश्टु की मूर्तियां बनाई उनकी पूजा करते रहे संकर की मूर्तियां बनाई उनकी पूजा करते रहे लेकिन सुमा सांती तो नहीं जिली विश्टु सांती मिलती ही तब है जब पुनिराकार जोती सदास्य में सश्थी पर आता है और ब्रह्मा जुष्टों संकर के द्वारा अपना कारी शुलू करता है तो उनको सनमुकव आना पड़ता है मुक के सामने आना पड़े हाजरा हुजूर होना पड़े परजेंट होना पड़े क्रिस्न में परमात्मा आते है ऐसा तो दुनिया को यहीं मात्या हाँ यह कहते है क्रिस्न भगोवान था और वो अर्दूल के रथ में आया था तो समद लेते हैं कि वो कोई सूल रथ भुगा होगा वास्ता में इस शरीर कोई रथ तका दा इस शरीर में इंद्रियों रूपी बोड़े है इन इंद्रियों को मनुष्य कंट्रोल में नहीं रख पारा है जब इंद्रियों कंट्रोल से बाहर हो जाती है कोई के कंट्रोल में नहीं रहती तब वो सूप्रीम सूल शरीर में रूपी रथ में प्रवेश करता है और इन इंद्रियों रूपी बोड़ों को कंट्रोल करना सिखाता है राजियों की द्वर ऐसा ज्ञान देता है ताप कहते हैं मैं तुम बश्चों को बर्षा देने के लिए एक ही टाइम पर आता हूँ साफ्रों बेसर के दिजिया सत्यमु में आता है नर्देंग अदावत आदा लेता है सत्यमु मारता है तेता में राम बन के आता है रावन को मारता है ज्ञापर में क्रश्न भगवान बन के आता है और करोमण पार यादों बसंगार करता है अले क्रश्न भगवान बन करके ज्ञापर में आए और जापर की अंस में महाधारति उस्य कराने के बाद रिजन से निकले कल्यू की इस्वापनत? तो बगवान का पापी करने कि इस्वापनत में आता है क्या? बगवान पापी की इस्वापनत करने आएगा? नहीं, ये सब बाते मनशी गुरूनों ने लिखी हैं। बाफ आगर के बताते हैं, मैं तो आता ही सब हूँ जब ये सश्की पूरी पतित हो जाती है, दुनिया में भी कोई बाफ होते हैं, अपने बच्चों के लिए मकान तब ही बनाते हैं, जब पुराना मकान बहुत पुराना हो जाता है, जब तक रेपेरिंग के काम चल सकता है, तब तक उसमें रेपेरिंग करते हैं, जब रेपेरिंग के सामनीं करता है, तब पुराना मकान तोड़ो ला करके नया मकान बच्चों के लिए बनाते हैं, तो ये भी सश्की पुरूपी मकान है, ये सश्की पुरूपी मकान, जब पुराना होना शुरू होता है द्वापस तो इत्राइम, बुद्ध, राइस्ट, गुरुनानत आकरके, समय समय पर, इठान इठान पर, इसकी रिपेरेंग अतां कराती है। अरब देश में इत्राम धर्म इठाफल हुआ जाई जाता है। योर्पिये देशों में किप्षियन दाव में ठापर हुआ प्राइस्ट के दोरा दो हर्या साल पर हुआ चींग आपान आदी पूर्ये देशों में मास्मा मुद्ट के दोरा बहुत दापर हुआ ऐसे ऐसे एक के बाद एक एक के बाद एक हजार पांसों मचों के बाद एक एक धर्म के ताएं आते रहते हैं और प्रस्टी की मर्मत कते रहते हैं अपने अपने प्रतार से धर्म की धर्में दिखाते रहते हैं लेकिन नया मतान कोई नी बनता ये नया मतान बनाना और पुराणी संस्ती को खलाप्स कर देना ये तो परंपिता परमात्मा स्रीम कही काम हो इसलिए सभी धरम जिस आपक आज भी उसर परंपिता परमात्मा को याद दरती हैं तो उनको सर्मु काना पड़े, जैसे धर्म पिताएं आते हैं, अपनी धर्म की साथ ना करने, तो अपने फारोज के सामने आते हैं ना, तो परमस्मा पास भी जो निराकार ज्योती है, जिस निराकार ज्योती का बड़ा लिंग बनाते हैं, चूझातने की सुविधा के लिए उस बिंडू का बड़ा आतार बनाते हैं, जिवलिंग इतना बड़ा भय नहीं हमारी आत्मा की तरह वो भी जोती विंगूर वो भी शितारा है जैसे हम आत्मा इस दर्जी के दहता भी शितारे है जैसे वो पर्मात्मा भी सितारा है तो वो सितारा बाग जब इच्छपी पर आता है तो वो दाता बंदर के आता है हम बच्चों से लेता कुछ भी नहीं है बाग कहते हैं मैं ही सुमुक को बर्षा देने वाला और बाबा दो को कहा जाता है एक होता है शरीर का बाबा और दूसरा होता है आतमा का बाबा और कोई बाबा हो नहीं सकता तुमको इस बाबा के आतात प्रजा की ताहते वर्षा में नहीं सकता जो शरीरों का बाब है जो भी मनुष्टे सेश्टी की पांच उपनोर है मनुष्य आत्माएं हैं, मनुष्य ने उन मनुष्यों को जन्म देने वाला एक भीज है प्रज्या पिता उससे तुमको वर्षा नहीं मिल सकता क्राइस से भी वर्षा नहीं मिल सकता बुससे भी बेस भी वर्षा नहीं मिल सकता वर्षा तब ही मिलता है जब वो सुप्रीन चोल परजया पिता में प्रवेश करता है तो सावित हुआ एक शिव बाबा से ही बता मिलता है वो शिव की बिंदी का नागी ही शिव है वो जोती बिंदु जब शाटार सरी में प्रवेश करता है तो शिव बाबा कहा जाता है नहीं तो वो दिंदु दिनदु आत्माँ कर छिर्प भाग है दूसरा कोई संमद नहीं बनता संमद संबुते जब उस्था कार्वेता जाते ने समेव माता स्पिता समेवत समेव बंदू बंदू जशा का समेवrett समय व्लकेतार करें संमदू उस परमात्मा के साथ जोडते तो प्रेक्टिकल में आया हुआ होगा तन ही तो जोड़ेगे तो इसे का कहने की बाते थोड़ेगे ब्रह्मा अविशुर्शंकाई भी उससे वर्षाली थी इसे सुप्रीम सोर सिर्वाक थी वो दादा है सर्वाका सविरती दाता, सर्वाका मुक्ति जीवर मुक्ति दाता इसलिए पहले पहले कोई को भी बाप का पच्चे देना चाहिए उसके पास आत्मा का पच्चे देना ही पाई बाप है तो भाप के बच्चे भी हुँए वो बाप है हम बिन्दु बिन्दु आत्मों कर और हम बिन्दु बिन्दु आत्में उसके बच्चे हो तो कोई कोई ज्यान सुनाना शुरू करना है तो समसे पहले क्या बताना है कि तुम जोट बिन्दु आत्मा हो तुम ये बिनाशी शरीर नहीं हो यह शरीर तो आग है और कल खराश हो जैब तुम जूटिविंदू आकमा तबी बरी रहेंगी तो तुम जूटिविंदू जू आकमा हो tribe ko जानो और अपने बाब को पहचार जब अपने बाफ की पहचार हो जाए थी कि वो सुप्रीम सोल जोटी बिंदू है जिसकी यादगार सोमनाथ मंदर में बनाई गें थी सोमनाथ मंदर में चारों करफ की दीवान में चुम्बक ज़गा हुआ था और जीट में एरा रहा रहते हुआ लिंग से लटट रहा था उस लिंग में ही आज़ा हुआ था लाल पत्थर का जोहे से बस्रूए पत्थर का लिंग था और जीट में ही रहा था तो वो लिंग इसकी यादगार रही और वो घीड़ा किसकी यादगारी हीड़ा है सिर्वधियोटी बिंदू की यादगार और जो लिंग रहा है लाल पत्थर था वो शरीर दाले की यादगार है जो ज्यान का सादर बन करके स्वंसादगे परक्षच होता है तो बाब कहते हैं मुझे घीरे को समझो मैं जब हीरा आतर के घीरो पाट दाली में प्रवेश करता हूँ तब ही जंसार का सल्या हूँ जाए इसलिए पहरे पहरे कोई को बाब का पर्चे देना पर यूँ तो कोई बढ़े मुझे को भी बाबा आवा पिता की कह देते पर तो बाब सम्झे बाबा कोई नहीं बाब एक लोग कित और दूसरा पालोग की कोता है क्या हैंगी ये ब्रह्मा की जिसमानी बाब है क्योंकि ये दी एडाप्ट करते है बन तुम ब्रह्मा को बाबा कहते हो पर तुम वर्चा उनसे मिलता है ब्रह्मा से वर्चा नहीं मिलता है उनसे मिलता है उनसे मना जो संसार में जो रूप परमात्मा भागते बाते पर चेश होने वना है उनसे ही वर्षा दिलता है और वो कौन सा वर्षा है गति शट्रति का वर्षा है जो इस समयली तुम बच्चों को देते हैं माने हुक की अंत और सचिय के आछ में तो कोवर्था मिलता है। और जब बंदा मिलता है तो उसकी निचानी है, उसकी पहर का जाते हैं, साथ डुखों के बंदान से चूट जाते हैं। जुर्गती से शूट जाते है असाथ जीवन जो बंदन में मैसूस करते हैं उससे छुटका रही जाता है इस जम्हें भायत्वासी और सारी दुनियाम साब रावन की बंदन में रावन में सब को बांग रखते हैं जैसे साथ देल में परेगी आतमा जो पहले पहले आती है वो पहले जीवन मुक्ती पिर जीवन बंदने चलिजाती है कहांके आती हैं तरफ तो आती होगी नहीं तो इस दुनिया की जनतन क्या क्यों करती जाती है मनचियों की जन्तन क्या नहीं कीत बसु पक्षी पतंगे सब की जन्तन क्या में बद्धी हो रही तो जरूर ये आत्म है कहीं इस लोग से बाहर को दूसरा लोग है जहां के आती उस लोग को अंग्रेज लोग कहते हैं सुप्रीम में बोल को नवर्ड मुसल्मान लोग कहते हैं अर्च सात्वा आत्वान पहले कैसे से खुदा आर्च में रहता है अर्च में नहीं रहता अभी तो मुसल्मान भी कहने लगे हैं खुदा जर्डे जर्डे में जब उसको हर जर्डे ढूंगा कहीं मिला नहीं तो कहने लगे वो सब में, हर्टे के ब्यातर, तो बाप कहते हैं, कि ये सब आतमें परम धाम से आती है, सूर चांद कितारों की दुनिया से भी पड़े, एक ऐसा धाम है, जिसका घीता में वररन है, ये किस लोग आया है, ना वहां सूर चांद सितारों का प्रकाश कहुंचता है, जहां द्याकर के आतमें बापत इस सुदुखी की दुनिया में नहीं लोटती हूँ, वो मेरा परमधाम है, तो सुपरमधान की तुम दिली जिन्दू आतमें दे रहने बाती हूँ, और मैं सुप्रीम दूल बातु भ तुम इस सुदू पर आते हो, तो थोड़ा थोड़ा करके आती हूँ, कंचिको में थोड़ी आतमें उतर्ती हूँ, तेटा में और ज्यादा उतर्ती हूँ, जापर में फिर और ज्यादा उतर्ती हूँ, और कल्यू के अन्सर तक ने सारी आतमें मनुसें सुदू की निए उ परने का टाइम होता है तब वो सुप्रीम सोनी सस्की पर आता है और आतर के सब आत्माओं को अपने स्वरूप का परीचे देता है कि तुम जोती बिंदु आत्मा हो इस्टार हो तुम धर्ती के सितारे हो वो सितारे तो आत्मान में जो चमकते है वो जड़ है और तुम चैटल इसी तारे हो चैटल इकाहा जाता है चलते फिरते बोलते को तो तुम चलते फिरते बोलते इसी तारे हो ये परिशेदे करके आकमों को स्वरूत में स्थिर कराता है कि तुम आप ये देह भान छोड़ दो दे को याद करना मान मिट्टी को याद करना मिट्टी को और पक्थर को याद करते करते ताली गुद्धी पक्थर बन नहीं यहां तक पक्थर गुद्धी बन पड़े है कि जिस डाली पर बैठते हैं वो डाली ही कात लए दुनिया में एसम बंब बनाई रखते हैं इस दुनिया में रहना भी है है एकम बंब बना करके उसे दुनिया को खलाफ करना चाहते है ऐसी पथर गुद्धी बन गई ऐसे पथर गुद्धियों को परमात्मा बाप ज्यान दे करके फिर पास गुद्धी बना ले तो मनुशिको देवता बनाना ये परमात्मा बाप का काम है लेकिन जो इसस्थी पर आत्मे पहले पहले सक्टिक में आती है वो सेथ आत्मे लिए सक्टिक वो त्रेका में सिर्थ देव आत्मे ही इसस्थी पर आती है उस समय भारती ही सिर्थ होता है धर्मखंड दूसरे धर्मखंड नहीं होते ये अरावदेश, दूसरे दूसरे जो धर्मखंडों के देख हैं, वो धाई जार्शान पहले कस्ती परने को पुलेगा, सब समुत्र में डूगे हुए थे, अभी भी ऐसा ही होगा, ये एकमबम जब फटेंगे, तो पर्थवी का बैलेंस टूप जाएगा, बड़े बड़े और उस्तरी दूप और दख्णी दूप में जो शैप और मीरूं के पहार है, बर्थे जबे हुए, वो पहार पिगल जाएंगे, एकमबमों की जर्मी से, और जब वो पिगल जाएंगे, तो दरार आने से को तारे समुत्र में आजाएगे, और समुत्र का जो इस तरह है, वो बढ़ जाएगे, जब समुत्र का इस तरह बढ़ेगा, तो ये अपरीका, ये अमेरिका, ये आसे लिया, ये अरब ने, जो पहले दे ही नहीं, वो साथ समुत्र में समझाएगे, अब से वह भारत ख़ंद रहे जाएगे, जहां भगवान आती, कोई शुकार में होगा, जब समाते है, जरूर है, भारत ख़ंद रहे होगी, देवताओं का देश है, देजवारों का देश है, ये मात पिका का देश कहा जाता है, मात पिका दश्चों को देशे है, लेने की इच्छा ले करते है, इस भारत से देश में बगवान आया हुआ है, वो आतर के रागवा बता रहा है, कि इस दुनिया के विनास हो देशे हो देशे है, आतना वर्षा मोनी पाप्चे देवे, जो लेगे, जो पुर्षास करेंगे, वो फाइदे ने, एक जनम के फाइदे में नहीं, अनेक जनमों का फाइदा हो जाएदेगा, जो अनेक जनमों का फाइदा होता हो, तो एक जनम की जो थोड़ी सी प्राक्टी हो रही है, उसको क्या करने में क्या वड़ी बात है, इस दीवने का इतना घंबासा में, तो जीत गया, आव थोड़ा का फाइद बचा हुए, दूसरा दिश्वे तो हुआ खारा, तो बीच-बीच मेगावाट की बंदियत हो चुकिए, दुनिया ने हाहा कार हो क्या था, अभी तो हजारों हानार मेगावाट के असर्भम तैयार हो चुकिए, कोई बड़ी बात नहीं है, तब विश्वत शुरू हो जाए, और अगर ततिली विश्वत हुआ, तो सारे ही देशे से विश्वत में पूद पड़े, अगर तो बुलान खाकता तती विश्वत में कुछ तश्की रह भी गई, तो चौथा विश्वत होने में देर नहीं रगी, जिसमें ये सारी है एक्टमे कुछ निया खळात हो जाए, अभी टाइम जाला नहीं है, अभी इस्वर का तारी भी पूरा हो चुका, जो ग्यान देना था, वो सारा ग्यान दे दिया, अब समझाने के पाज, लिए परमात्मा के पाज कुछ रहा नहीं, तो आभी समय है, शांसी के टाइम में अच्छी पढ़ाई होती है, जब जिन्दगी में जंदा रोरी लग जाते है, शादिवादी हो जाती है, तो पढ़ाई नहीं होती है, ये भी परमात्मा बाग पढ़ाय रहा है, अपनी अपनी पढ़ाई पूरी कर लेनी चाहिए, अनेक जन्दों का सुक्षांसी का वर्षा जद्दी से ले लेना चाहिए, अच्छा, ओम सारा,